डॉक्टर नरंदर सिंकपुर दे पुस्थक है कुन्जियां इस पुस्थक विच पांपांदे तजर्बे फल्स्पे ते सिदान्थान इस विच काट-काट दा पानी है इस पुस्थक दा संजाविशा जिन्दगी है जिसनू व्याख्या ते कहाणी रूप विच प्रगटाया गया है इस पुस्तक दा सुमुच्चाव देश जिन्दगी दी सूज बूज नू वदाउना है ते बंद बूहे बारियानू खोलना है इस विच देश विदेश्तिया अनिक का हस्तिया मिथ्यासिक, इत्यासिक, कटनावां समाजिक, आर्थिक, राजनीतिक वर्तारियां कित्या, स्थित्या, रिष्ट्या, तार्मिक विश्वासा विज्ञानक द्रिष्ठी कोनां दे हवाले हन जेडे आसे पाठकां दे चेतना नू जगाउन ते सोच नू विशाल करंगे कई पेरियां विच व्यंग है कुछ विच मनोरंजन भी है कईयांच मन नू हुलारा देन वाले अनुबव वी हन कोई निचोड नहीं कड़े गए क्योंके निचोड पाठक ने अपनी स्थिती ते मन दी हालत अनुसार आप कड़ने हुन दे हन सही द्रिष्टी कोण दी कुणजी तो बिना जिंदगी दियां समस्यामा अते मानसिक उलजना दे जिंदरे खुलनों इनकारी हुए रन दे हन आसे तुसी जान जाओगे के केडे जंदरे नू केडी कुणजी लोनी है तान वाद पहला एपीसोड बिर्द आश्रम पत्नी दे बार-बार केंड ते इक पती अपने पितानू बिर्द आश्रम छाड़ाया सी पत्नी ने पतीनू मुण बिर्द आश्रम ए निश्चित करन लई पेज्या कि पिताजी तुहारादी छुटी वाले दिन वी आश्रम वे छीरया करन, कारना चले आया करन इस सुदेश लेई पुत्तर वापस किया के बिर्द आश्रम दे परबंदक नाल पक्का कारावे के पिताजी नू छुट्टी ना देते जावे पर पुत्तर ने वेख्या के परबंदक नाल पिताजी बड़ी अपनात नाल गल्लांका रहे सन, जिवें बहुत पुराणी वाकफ हों पुत्तर ने परबंदक नूँ पुछिया, तुसी मेरे पिताजी नू कदों तो जान देऊ? परबंदक ने क्या पिछले ती साल थों, जदों नाल लगदे अनात आश्रम वेच्चों, मेरे कुडों पुत्तर गोद लेना आये सन, तानुवाद पेंडू बुद्धी पेंड़ दे रस्ते वीच इक बहुत वड़ा पत्थर सी, जिस कारण आवा जाईच निरंतर विगन पैंदा सी, हटान लेई सजाओ मंगे गई एक ने क्या इदे टुकडे करके रेडे आंते लदके ले जाया जाएगा? खर्चा अठ़जार हुएगा दूजे ने क्या मजबूत सरीय रखके रोड के ले जाया जाएगा? खर्चा छे हजार हुएगा एक पेंडू खड़ा सी, उने क्या इस पत्थर दे नालिक वड़ा टुआ पुट के, रोड के, पत्थर उस वेच सुट के उपर मिट्टी पाके, रस्ता पद्रा किता जाएगा? खर्चा एक हजार रुपए हुएगा दानवाद संतुष्टी बाग दे बार बोड लगया हुया सी, ए बाग उसनू तोफे वज़ूं दित्ता जाएगा, जेड़ा पूरी तरां संतुष्ट है कई पढ़ दे सन, ते पढ़ के कुछ गंबीर होके, कुछ मुस्कुरा के अगे लंग जान दे सन कोई-कोई रुखवी जान दा सी, ते बाग विच जाके क्यान दा सी, मैं पूरी तरां संतुष्ट हाँ, मैं बाग लेन दा हकदार हाँ जे पूरी तरां संतुष्ट हो, ते बाग क्यों लेनां चौन दे हो, अति यो गंबीर होके, इस प्रशंदा उत्तर लब्बन लई, अगे निकल जान दा सी किरदार संताली दे फसादां विच मुसल्माना दी इक पेड ने, कै सिक परवार कतल कर देते सन इना फसादां दुरान, जिर्वी नादे एक मुसल्मान पिछे, सिक्खां दी बदला लवपीड पई होई सी जिर्वी दौडर्या सी, पेड पिछा कर रही सी, जिर्वी रस्ते विचले अपने सिक दोस्त गुर्मुक सिंग दे कर वड़ गया गुर्मुक सिंग ने अपने दोस्त नूँ बचाउन खातर अपनी बिमार पतनी नाल लिटा दिता ते उपर कंबल पा दिता हम लावर आए, गुर्मुक सिंग ने क्या कर विच बिमार पतनी तो सिवाई कोई नें उचले गए, उस उपने विच्वी नहीं सी सोच सकते कि तार्मिक बिर्ती वड़ा अम्रत्तारी सिक गुर्मुक सिंग किसे मुसल्मान नूँ आप अपनी बीवी नाल लिटा देगा इस कटना नूँ फसादियां दी द्रिंदगी ते सिख करदार दी बुलंदी दी मिसाल वजों पाकिस्तान दी मुसल्मान बड़े सतकार नाल सुनों दे हन तानवाद मुआवजा बिल गेट्स नूँ किसे ने पुछया तुसी दुनियां दे सब तो अमीर आदमियों की कोई तो अड़ेतों भी अमीर है बिल गेट्स ने क्या हाँ इक है बहुत पुराणी गाल है उदो मेरे कुल पैसे नहीं सन ता मैं न्यू यार्क हवाई अड़ेती अखबार लेनी चौंदा सा पैसे नहीं सी जोदो में खाली जेव रोल के चल पया ता अखबारां वड़े लड़के ने मैंनू जोदों अखबार पड़ाई ता मैं क्या पैसे नहीं हन उसने किया मेरे वलोई तोफ़ा समझ के परवान करो तिन मीने मगरों फेरे में वापरिया लड़के ने किया इए अखबार मैं अपनी कमाईचो दे रहा कई साल मगरों जोदों मैं अमीर हो गया ता मैंनू अखबार वड़े लड़के दी मेर बाननी याद आउं दी सी मैं उसनू एक महिने दी पाल मगरों लब लेया मैं पुछेया तु मैंनू जानदा है उनी क्या हाँ तुसी संसार दे सब तो अमीर आदमियो मैं क्या तेरी आखबारां दा करजा ते मुआवजा दोननो लोने चोंदा हाँ तैनू जो पसंद है तुन जो लेना चोंद है दस उतेरा हो जाएगा उसने बड़े स्वेव विश्वास नल क्या तुसी मेरा मुआवजा नहीं दे सकते मैं पुछेया क्यों उने क्या आखबारां मैं तो अनू अपनी गरीबी दोरान देतीयां सान तुसी मुआवजा अपनी अमीरी विच्चों देन लगे हो एग अल सुन के बिल गेट्स ने क्या मेरे विचार विच उन मेरे तो अमीर है किसे नू कुछ देन लई अमीर होना जरूरी नहीं स्थिती कोई वी होवे कुछ दित्ता जा सकदा है तानुवाद बदला मैं बदल रहा हाँ उमर ने सब कुछ बदल दित्ता है बढ़ियां बैसां करिया कर दे सी बढ़े नारे लोंदे सी हुन दूजियां दिया मजबूरियां समझ आण लग पे या हाँ हुन मैं सबजी या फ्रूट वाले नू पाक टानली नहीं कहनदा हो सकदा उन्हें तीव्याणी होवे बच्चियां दी स्कूल दी फीस परवानी होवे हुन पामें कोई गल दस्मी वार करे मैं टोक दा नहीं किसी दे कथन विच गलती हुवे सोद दा नहीं हुन मैं वदायां ही दिन दा हाँ शाबाश ही कहन दा हाँ हुन मैंनू किसी दी कमीज विचला वाट परेशान नहीं कर दा जदों कोई अग्गे लंग जान दा है ता मैं पच्छड गया मैसूस नहीं करदा उन मैं किसी दोड जा मुकाबले विच नहीं रिष्टा छड़न नालों हौमेत यागनी चंगी लग दिये अपनी खुशी में आप सिर्जन्दी जाज सिख लई है उन मैं बदल गया हाँ उन मैं बड़ा सुखी हाँ तानुवाद लिखन सर अजोक के दमदमा साहिब विच एक कच्छे टोबेदे किनारे तंबूला के गुरु गोबिन सिंग ने लम्मे युद्धा मगरों दाम लेया सी जिस कारने स्थान दमदमा साहिब अखुवाया इथे गुरु गोबिन सिंग ने पन्जवे गुरु साहिब वलो संकलित किती बीड विच नौवे गुरु साहिब दी बाणी शामिल किती अते संपूरन बीड नमे सिरियों लिखवाई सी जिसनों दमदमी बीड किया जान्दा है जिसना होन परकाश किता जान्दा है इस इलाके विच आम उगदे सरकडे दियां कलमा गुरु साहिब अपने हत्थी काड के लिखन ली दिन देसन लिखाई कर दियां कासके मुट्टी हुई कलम नू पासे रख दियां उन नमी कडी हुई कलम दिन देसन सुमुच्य कारज दी संपूरन ता मगरों उनाने बची हुई स्याई ते वर्तियां हुईयां सब कलमां दे नाल ही बहुत सारिया नमिया कलमा कड़के टोबे दी पेट कर दितियां ते उस टोबे नू उनाने लिखन सर दना दिता ते वचन कीता कि ए स्थान गुरू की काशी है इस इलाखे च विद्या दा चानन होएगा ते थे कलमा वाले पैदा होंगे तानुवाद पसंद दा नियम ते जेडे मुंडे इना कुडियानों पसंद होंदे हन वो कैनेडा, अमरीका ते अस्ट्रेलिया च रहंदे हन पसंद दा ये नेम ते व्यांग है के जो हाजर होंदे वो पसंद नहीं होंदा ते जो पसंद होंदे वो हाजर नहीं होंदा तानुवाद मैं ते मेरा बापू पंजाबी दा परसिद नाटक कार अज मेर सिंगौलक जदों चलाना कर गया ताउदी ती सोज लई जिवना मुश्किल हो गया पिता ती दी जिन्दगी दी चूल सी चूल दे हिलन नाल सोज मुर्जा गई उपराम होके इस संसार नूँ अलविदा कै गई ती अपने जान दा कारंदसन लई उँ लिखके रख गई एक मेरा प्योसी ते एक मैं जदों नी रया ता मैं क्यों रहा उँ मैंनू कली नूँ छड़ गया ते मैं सारी दुनिया नूँ छड़ के उदे एक नेड़ी जा चड़ना है फेर तो क्योंकि उँ विचारा के मैं जियू उथे कलम कला पुखन पाना ते हाया ते तिरहाया जियू अज मेर सी ता मैं भी सोजां ते ओलख तां दों में कठे होया कर दे सी ते होन भी कठे यां तुसी फिकर ना करेओ मेरे बापु दे दोस्तों ते कदर दानों असी एथे बाले खोशां तो अड़े तो अड़ हो के वी पर मैं अपने बापुनों कल्या नहीं सी छाड़ सकती राणे वीर दुख शिक्वे ते मौफी वली कोई गलनी उन मैं ते मेरा बापु तो अड़े सारे यांदे दिलांची कठे रहांगे प्योती बणके ठीक है ना ता नौरात योगता इसाई जगत विच परिवार दे सारे जी एतवार नूं त्यार होके बड़े चानाल गिर्जे जान दे हन बच्चियानू सोनी कपड़े पाके गिर्जे जाना ते होर बच्चियानू मिलना चंगा लगण करके गिर्जे जान ते गिर्जे दा अनुशासन मनन दी आदत पैजान दी है इवी उनानू पादरी वांग बोलन दी सिखलाई वी मिल जान दी है करा अंदर मामा ते दादियां पुत्रां पोत्रियां दे सुरुते बणके उना दी सलिके नाल बोलन दी योगता नूं सेंज दिया हन। तार्मिक स्थाना ने बड़े परसिद गायक पैदा कीते हन। जेडे नाकेवल पजन, कीर्तन, गौंदेई हन। इहोरा नूं गौनियां सुनन दे, शौकीन वी हो जान दे हन। तान्वाद सविकार न। बहुत काटलोग हुन दे हन, जेडे अपनी असफलतानूं खेडे मत्थे सविकार कर दे हन। खेडारियां वीच जुदूं तक खेड पावना ना होवे, वो वड़े खेडारी नहीं बन दे। इक शादी वीच दुलंदा साबका प्रेमी वी आया होयासी। उन उप्रा बंदा समझ के लड़की दे पिता ने पुछया, तुसी कौन। प्रेमी ने खिडे मत्थे जुआब देता, जी मैं सैमी फाइनल वेच्चों बार होगयासी। इथे फाइनल वेखना आया हां। तानवाद, रेमंड दी सफलता। रेमंड नादा व्यक्ती फ्रांस वेच चरवाहासी। अपने चाचे दे कैंटी वीमी सदी दे रांभ वेच बारां साल दी उमर वेच अमरीका चला गया। जित्ते नियू यार्क दे एक होटल वेच ओँ जानवाले महमाना दा समान टोया करदा सी। दस साला वेच ओँ होटल दा मैनेजर, ते पंदरा साला वेच ओँ दो होटला दा मालक बन गया सी। उस दे होटल वेच फ्रांसीसी फोजी ठहर दे सन। उस वेले हवाई जहाजां दे निर्मान दे परियोग हो रहे सन। उस दी हवाई जहाजां विच दिल्चस्पी जाग पई। उसने पंजी हजार डॉलर दा इनाम उस पाइलेट नू देन दा एलान कीता जिड़ा पैरिस सते निउयार्क दी सिद्धी उडान परे। नौ व्यक्तियां ने अपने चार लाख डॉलर पंजी हजार दा इनाम जितन लेग खर्चे पर सारे नौ मारे गए। उन्नी सो स्ताई विच नन ग्रेसर ने उडान परे रेमन पाइलेट नहीं सी पर उसने पाइलेट आनू उत्शाहित कीता। जिडे आप सफल हुन दे हन वो होरां दी सफल ताले रा बनों दे हन। एक खुशाली दा परमान हुन दा है। रेमन दे नाम नाल वाप्री इस उडान ने हवाई सफर दी खेतर विच इतिहास राच देता। पहले साल छे हजार सुवारियाने हवाई सफर कीता। एक साल विच जहाजान दी गेंती चार गुणा ते सुवारियान दी गेंती ती गुणा हो गई। इमें इक चरवाहे ने हवाई यात्रादा नमा योग पल्टाव। उद योग खड़ा करदता। जिस कारण हजारा लखा लोकानू रोजगार मिल्या। तानवात। अमीरी पैसा कमाउन वो पार करन दे पक्षूं। कुझ नमा करन ती मुकाबला करन दे पक्षूं। अमरीका दा कोई जवाब ने। पर जिन्दगी मानन दे पक्षूं। मानसिक तसलीत एक खान पेइन पैन अन वर्तन दे पक्षूं। योरप अमरीका नणों कई दरजे बित्तर है। कई योरपेन अमरीका जाके अमीर होके जीवन मानन लई योरप वापस आ जान दे हैं। अजे संभव नी होया के कोई पंजाब भी अम्रीका कैनेडा जाके पैसे कमाके अमीर होके पंजाब आके रहे। अजे हा व्यक्ति बहानने पावे किन्ने लावे वास्त विच्चो अपने आपनू अमीर मैसूस ही नी करदा। अते अजे आम मैसूस करन्दे लालच वेच ओ अमरीका विच कुम दरन्दे ते अमरीकन जीवन दे हाशिये ते बैठा बैठा जीवन गुजार दन्दे तन्वाद खुशी इक वार क्रिक्टर अबास अली बेग ने जदू अद्धा सेंकडा बनाया तान दर्शका विचोईक लड़की दोड़दी हुई आई ते बेग नूँ चुम के वापस दोड़ गई बेग नाल खेड रहे मर्चंट ने बेग नू व्यांग नाल पुछिया जदू मैसेंकडा बनाया सी ता ये कुड़ी के थे सी लड़की दे चुमन कारण बेग सत्मे असमानते सी उने क्या उद्वे सौरी हुएगी तान वाद बच्यां दी मर्जी छोटी उमर वेच बहुत अधिक उपदेश आत्मक पुस्तका नहीं पढ़नियां चाहिए दिया इना दासर नहीं हुँदा इस समझ नहीं आउंदियां उप देशान नाल तुन्ने होय सेर दर्द करदे हन जिमें बजुर्गानू बहुता खाणानी चाहिदा बहुता चबोणान चाहिदै उमें बहुत छोटे बच्चियांनू बहुता पढ़ना नहीं चाहिदा बहुता खेड़ना चाहिदै बच्चियांनू बच्चे रेन देओ उन्हान व्यक्तियां दे सांचियां वेच ना टालो जे विकलांग जा नेतर हेननू पैसे देओ गे ओ जीवन पारली मंगता बाण जाएगा उनू काम देओ, काम दी उजरत देओ, उनू होरावर्गा बननदा अवसर देओ बच्चे नू खेड़न देओ, अपनी मर्जी नल पड़न देओ, अपनी टांग नल संसार फुरोलन देओ, उनू महान ब्रोन दी जिद त्याग गो, उसनू जीवन मानन देओ, तानु आद दुजे विश्व युद दौरान, एक पतनी दूर मारू थल विच, एक बैरक विच, उत्थे नियुकत अपने पती नल रहे रही सी, सब पासे रेत तोपते गर्मी सी, उन्हें अपने माप्या नू लिखिया, मैं इस रेत नू एक मेंट वी होर बरदाश्त नहीं कर सक दे, कारवापस आ रहे या, पिता ने मोडवी तार विच लिख्या, बैरक दी बारी विच्चों बार वेखिये, ता रेती रेत वखाई देगी, पर जे नजर उच्ची करके वेखिये, ता दिन वले असमान ते रात वले, चन तारे वी दिससंगे, ती इने तार विच ले विश्बारे सुचिया उन्हें दिननू रात ते रात नू अपना दिन बढालिया मारू थला विच रातां ठंडियां ते असमान चन तारयां दा वड़ा चाज लगदा है उन्हें पिता दी तार पड़ के पती न लो थे डटे रेन दा फैसला किता मारू थल नहीं सी बदलिया मारू थल बारे ती दा द्रिष्टी कूण बदल गया सी तानुवाद द्रिडता जित्थे कदर नहीं हुंदे उत्थे जाना ने जो पचदा ने उखाना ने जेडा साच सही बोलन नाल नराज होवे मनोना ने जो नजरां तो डिग जावे उठोना ने जो मौसम वांग बदल जाए अपनोना ने तानुवाद